नमस्कार मैं हूँ अंशमन मनी मांग पे आपका स्वागत है आज हमारे संस्क्रण में हमारी मनी मांग है राधिका गुपता राधिका गुपता को आप भूतरे से जानते होंगे वो नई पिढ़ी के लिए प्रेरणा है मीचल फर इंडस्ट्री का एक जाना माना नाम है राधिका गुपता एक तसमलब दो लाख करोड़ रुपए का की एसेट समालती है इसका मतलब समझे आप एक तसमलब दो लाख करोड़ रुपए निवेश को ने उनके भरोसे पर रखे हैं जिसमें वो निवेश करते हैं भारत के फंड मैनेजमेंट के पूरे परिदर्श में इस दुनिया में राधिका गुपता का विश्वास और भरोसा भरोसे का नाम है इसके साथ एक दूसरी महत्तोपूर्ण बात है कि राधिका गुपता ने अपने सफर में में भारत ETF लांच किया जो भारत सरकार का एक महत् परिशित कराते हैं और एक भूमिका आप उनकी बारे में जानते हैं कि फंड मैनेजर है और हम उन दोनों भूमिकां पर बात करेंगे राधिका आज यहां जिस नई भूमिका में है वह भूमिका है शॉक टैंक में उनके शाक होने की शॉक टैंक के बारे में आप जानते हैं अमेरिका से इसकी शुरुवात हुई, यहां कुछ बड़े निवेशक, उनके सामने कुछ नए उद्यमी आते हैं, अपने आइडियास पेश करते हैं, निवेशक उनमें निवेश करते हैं, युकिटी लेते हैं, पिछला सीजन शाक टैंक आपने देखा होगा चर्चित्था बहुत सारे बड़े बड़ी कंपिनिया और बड़े निवेशक में मौझूद थे, राधिका गुपता, फंड मैनेजर होते हुए, शायद शाक टैंक में ऐसी पहली वेक्ति हैं, जो एक शाक के तौर पर सामने आई हैं, यह शाक शब्द राधिका थोड़ा जीब नहीं जो कि एक अच्छा है, I like to think of myself अपने business के बारे में ambitious, aggressive, निवेश की दुनिया में थोड़ा सा फणी है, क्योंकि निवेश की दुनिया में मुझे लगता है, रिस्क पहले आता है, तो जाधा sharkiness नहीं होनी चाहिए, I think एक middle ground होना थी, थोड़ी sharkiness होनी चाहिए, जाधा sharkiness थ अलग वो विक्तिकत भूमिका में हैं शामिल हो रही है, यह ध्यान रखना जरूरी है, वो अपने funds को, अपनी बचत को, अपने निवेश को उस जोखिम का की गणना करके उन ideas को देंगी, जिन ideas को वो समझती हैं कि वो हविशे के लिए अच्छे हैं, राधिका कैसे ideas चुने आती हैं, लोग आपर भरोसा करते हैं और तभी पिछले पांच साल में आपका AUM पांच गुना हो गया, लोग इस ट्रस्ट पर आते हैं कि राधिका यह fund मैनेज कर रही है और इस fund में अच्छा return आएगा, अब आप अपना पैसा लेकर दूसरी के fund में निवेश करने जा रह है, तो I think mutual fund से तो तो तुलना नहीं कर सकते हैं, जहां इसका तालमेल होता है, इसका एक जो meeting point है, कि चाहे हम mutual fund की तौर पर कंपनियों में निवेश करें, या मैं shark tank के personal, अपने personal investments का निवेश करना हूँ, हम निवेश करना है हिंदूस्तानी entrepreneur में और हिंदूस्तानी entrepreneurship में, अब वो चाहे एक लाग करोण market cap की large cap company हो, या 10 करोड की valuation की shark tank पे नहीं startup हो, है तो वो हिंदूस्तान का एक entrepreneur, अलग-अलग सफर में, अलग-अलग points पे हम निवेश करने हैं, तो मुझे लगता है, अच्छी company, अच्छा entrepreneur, अच्छा business, उन में तो कही commonalities हैं, और business को देखने के नजरियों में भी कुछ तो commonalities रहेंगी, of course, as I said, एक-एक clients का capital है, which is much harder to invest, उसके regulations है, तो वो एक बहुत अलग दुनिया है, and I am a CEO of that business, this is my personal capacity, लेकिन entrepreneurship, एक meeting point है, लेकिन ये कुछ इतना आसान भी नहीं है, रादिका, दोनों के बीच में, उसकी वज़े हैं, कि जब parameters होते हैं, उनके कुछ valuation matrix होते हैं, यहां आपके सामने पिल्कुल raw idea आने वाला है, एक नए idea आने वाला है, जिस idea के चलने की ना चलने की guarantee नहीं है, के वहला idea मेंवेश करना होता है, तो जब आप आपके पास AUM है, और जब आप fund allocate करती हैं, तो जो parameters इस्तेमाल होते हैं, व आपका अपना parameter formula क्या होगा, यह सवाल में इसलिए पूछ रहा हूँ कि शाक्ता हैं, के पिछले आनुभवों से लोगों को यह पता है, कि बहुत सारे idea investment में जो valuation के parameter थे, उस सिर्फ idea के base पर थे, बट आप तो fund manager हैं, तो आपके पास तो company, सही company चुनने का तजरूबा आप मिलती हैं और हमें घंटे भर के अंदर एक फैसला करना पड़ता है, वो बहुत बड़ा फरक है, बट I think जो कुछ बाते में देखना चाहूंगी, यह अलग नहीं है actually, सबसे पहले तो हम निवेश की दुनिया में management का बहुत सिकर करते हैं, मुझे लगता है एक छोटी company में, मैं गिर के संभल सकता हूं, I think एक छोटी company में entrepreneur जिसे हम management कहते हैं, वो बहुत important है, और मैं धंग से बिजनस को चलाओंगा, जिसको हम वहाँ governance कहते हैं, मैं tax दे रहा हूं, मैं compliance को, मैं धंग से company बना रहा हूं, एक तो यह important है, दूसरा I think जिसके बारे में मैं बहुत sensitive वहाँ हम profit देखते हैं, यहाँ शायद profit ना हो, लेकिन हम unit economics, मैं जरूर देखना चाहूंगी, कि आपने कोई product ऐसा ढूंडा है, कोई problem solve किये, जो कोई खरीदना चाहता है, और उसके लिए आपको पैसे देना चाहता है, और eventually, आज नहीं, बात में आप इसमें पैसे बना सक होते हैं या नहीं, business model आपका थोड़ा sustainable होना चाहिए, यह मेरे लिए important है, and तीसरा of course, वहाँ भी, यहाँ भी, valuation important है, you know, अब यहाँ आप price to earnings multiple और वो सब, वो तो देखते नहीं है, लेकिन एक sanity की जो range होती है, valuation की, भही आप क्या मांग रहे हैं, ऐसे या कि कुछ ना वो भी थोड़ा सा important है, क्योंकि चाहिए किसी और का capital हो, या अपना capital हो, पैसे की इज़त करनी चाहिए, capital की इज़त करनी चाहिए, तो वो मेरे लिए बहुत important है, एक और चीज जो मैं कहना चाहूंगे, यह एक निवेश का effort है, of course, मैं personal capital डालने हो, बट यह एक young yuva entrepreneur को support क करने का भी effort है, तो इसमें मैं ऐसे businesses से भी जुड़ना चाहूंगी, जो मेरे दिल के करीब हैं, जहां मैं कुछ value add कर सकती हो, कुछ ऐसे शेत्र जो, which speak to my heart, that is not true in professional investing, तो यहां एक थोड़ा सा personal angle भी आ जाता है, तो shark tank पे आने वाले लोग आप धान रखिए, कि केवल idea से का यूनिट एकॉनमिक्स भी रादिका समझने की कोशिश करेंगी, लेकि नहां से मैं difficult terrain में ले जाते हैं, रादिका सवाल को, आप shark tank में जब शामिल हो रही है, शाक होकर, तब इंडिया के startup space में बहुत अथल पुतल मची है, बड़े startups जो अब idea से आपके mutual fund portfolio का हिसा भी हो ग बड़ी company थी, उनको वो सबसमस्या में हैं, उनके valuation के सवाल हैं, उनके business model collapse कर रहे हैं, तो यह startup का जो अब space पिछले एक साल में develop हुआ है, इसमें बहुत सारी rethinking आना शुरू हुई है, सिर्फ यही नहीं कि idea successful हो, इसके पीछे revenues के भी parameters आ रहे हैं, यह जो phenomenon बदला है startup में, बड़ी startup कहानियों को मुश्किल में फस्ता देख रहे हैं, वहां shark tank में अब कैसा नजरिया होगा startup ideas को लेकर हमारे ताजय अनुभवों की रोशनी में, देखे, fundamentally, दो बते, एक तो इंडिया में जो entrepreneurship का culture चलाया है, वो 5 साल पहले से नहीं है, किसे जमाने में Infosys भी एक entrepreneurial effort जो की आज जाके इंडिया का एक giant बनाया है, तो fundamentally, देश में entrepreneurship के कारण देश चलता है, private sector की जो animal instincts हैं, वो बहुत ज़रूरी हैं इंडिया के लिए, and I don't think यह 5 साल पुरानी कहानिया है, Infosys जाके आपकी 1980 में शुरू हुई थी, तो सबसे पहले तो यह, दूसरा, जब आप start-up करते हैं, तो failure जाहिर है, हजार start-up में से शायद, एक, दो, तीन, चार काम्याब हों, और हमें failure को celebrate करना चाहिए, अगर हम बार-बार कहेंगे, लोग fail हो गए हैं, तो यह start-up space कभी take-off नहीं करेंगा, मुझे लगता है, पिछले कुछ सालों में क्या हुआ है, जो आप sustainable growth है, उसके पीछे नहीं पड़ा रहना चाहिए, मैं बार-बार कहती हूँ कि यह जो fund raising, हम भी shark tank में funds देना है, fund raising सिरफ एक हिस्सा एक company की जिंदेगी का, वो एक end in itself नहीं है, वो एक means to end end है, और सिरफ fund raising को हमें celebrate नहीं करना चाहिए, हमें sustainable businesses जो आगे जाके कल की बड़ी companies बनेंगे, उनको celebrate करना चाहिए, तो मुझे लगता है कुछ ऐसी maturity आई है startup ecosystem में, उसकी कुछ casualties भी है, उसके कुछ results भी है, और वो हर industry में आती है, equity, public equities में भी आई थी, एक time पे 10-15 साल पहले, शायद थोड़ी poor और corporate governance की companies, capital markets में आके पैसे raise करती थी, आज वो मेरे entrepreneurs में, जैसे मैं भी देखने हूँ, Shark Tank में भी, एक थोड़ा humanate, economics, revenue इसकी समझ आ गई है, तो time लगता है इस conversation में, and I think हमारी expectations भी realistic होनी चाहिए, आज आप business शुरू करेंगे, तो वो loss making होगा, लेकिन एक path होना चाहिए, profitability का, path होना चाहिए, वो बहुत जरूरी और एक mindset होन आपके जाने से Shark Tank में, जैसा राधिका बोल रही है, Shark Tank के discussions शायद इस बार थोड़े different होंगे, क्योंकि इससे पहले Shark Tank के discussions, उन startup investors के ही थे, शाक के तौर पर जो मौझूद थे, जो कुछ startup run कर रहे हैं, उनके success story, उनके challenges हैं, कुछ के startup पहले सब fail हुए, फिर उनने दोबारा शुरू किया और वो उस experience के साथ जा रहे थे, पर इस बार Shark Tank में, फंड मैनेजर मौझूद है, और फंड मैनेजर के valuation के parameters, शायद जाधा बड़े बड़ा हल्ड, challenge होंगे, उन ideas के लिए, जिन ideas को लेकर लोग आएंगे और राधिका को convince करेंगे, पर यहां एक और सवाल रा के लेकिन वो models develop होने के बाद कहीं ने कहीं वो recklessness का शिकार हो गए, idea के level पर किया इसे assist किया जा सकता है कि this idea can grow and might turn on reckless kind of idea in future, because this we have seen in even global perspective also, look at the failures in US startup companies, companies 5 years, 6 years, they have done tremendously well and then finally they collapsed and then exposed to the lot of vulnerabilities for investors, so this phenomenon, is also prevalent in India in certain startups, I actually think idea की value बहुत जादा नहीं है, because idea बहुत लोगों के पास होते है, and that is why I said कि अगर आप startup companies देखे मेरे हिसाब से, the person running the business is very important, क्योंकि person यह जो entrepreneur है, वो दो बाते है, करेगा, एक तो कि आपने जो idea लिया है, आप उसे execute कर सकते हैं, बहुत बार लोगों का क्या होता है, हमने यहां भी देखा है, बार भी देखा है, आपने कहा कि मैं एक cosmetic company चला हूंगा, चलते चलते चलाई, फिर आपने suddenly decide कि अच्छे यह नीचलती है, मैं कुछ और कर लेता तो एक जो focus और resilience है, वो entrepreneur में होना चाहिए, दूसरा जो हम बड़ी companies के context में कहते है, governance, यह I think startup system में थोड़ा सा एक challenging part रहा है, यह भी मैं entrepreneur में देखती हूं, I think इसकी बात करना, मैं हमेशा कहती हूं कि चाहे आज आज आप एक करोड की या दो करोड की company build करने है, उसे build ऐसे करिए कि एक दन आपका IPO हो सकता है, तो आप अपने tax, अपने compliance, वो सारे ऐसे रखी है कि एक दन अगर आपको एक IPO बनाना है, तो आप कर सकते हैं, आपने बात कहीं अन्शुमन, विचाए बनाना है, मैं एक fund professional हूं, लेकिन मैं also एक entrepreneur रही हूं, एक company बनाई है, और Edelweiss mutual fund भ चलाते हैं, यह तो finance, यह finance नहीं है, हम भी consumer businesses चलाते हैं, आज हमारे भी 10-15 लाख investor हैं, हमारी industry के 4 करोड investor हैं, तो हम भी एक consumer business चलाते हैं, हमें भी एक consumer business चलाने का experience है, उसे loss making से profitable बनाने का भी experience है, और ज्यादा difficult experience है, क्योंकि fund manager को हर महीने इस बात के लिए convince करना, अपन mood या market की trajectory उसके control में नहीं है, lot of vulnerabilities into the market investment scenario कहीं वार है, कहीं situations है, उस बीच में investors के confidence और trust को बनाया रखना पो difficult काम है, इसलिए यह सवाल मैं दूसरा यहीं से आपका सवाल समझना चाहता हूं, हर fund manager के अपनी philosophy होती है, और इसलिए fund different हैं, और उनके returns भी different है, stocks तो वही है, equities तो वही है, सारे लोग पैसा लगाते हैं, वो philosophy कहीं न कहीं आपके personal investment में भी reflect होगी जब आप Shark Tank में जाएंगे, और philosophy क्या है, how do you drive your investment in mutual fund business, whether it is has some any relevance with the selecting ideas in Shark Tank, are both completely different? I think subconscious relevance है, अगर हमारी equity investment philosophy देखो, उसको हम fair कहते हैं, जिसमें हम कुछ चीज़े देखते हैं, एक तो आपका business robust है, हार, दूसरा आप की जो forensic analysis है, governance अच्छी है, तीसरा आप उसके लिए सही price देते हैं, ये तीन चीज़े हमारी investment philosophy में जिसको हम fair कहते हैं, आती हैं, अगर और करें, जो मैंने shark tank की बाते की, मैंने pricing की बात की, मैंने sustainable business model की बात की, मैंने management की बात की, तो subconsciously I think investment एक बहुत personal चीज़े है, लेकिन आप एक तरह एक चीज़े नहीं मन सकते हैं, और दूसरी, you can't live two different lives as an investment professional, तो direct correlation नहीं है, लेकिन एक subconscious nuance है, मैं ये कह दूँगा. mutual fund पर हम बात कर लेते हैं, क्योंकि आखिरी दो सवाल का समय हमारे पास है, और वो जरूरी है आप से जानना, क्योंकि आपको बहुत सारे लोग shark tank के अलावे mutual fund manager के तरह पर जानते हैं, और वही आपका important profile भी है, लगातार भारत में चर्चा की जाती mutual fund industry तेजी से ग्रो कर र हैं और mutual fund में पैसा नहीं लगाते हैं, कहां mutual fund industry इस communication को, इस message को वहां तक पहुंचा नहीं पा रही है, उन लोगों को जो कार पर तो research कर लेते हैं खरीदने के लिए, crypto लाटरी कार से बेटर exam पर देती हूँ, मैंने पढ़ा कहीं कि देश में 40 से 50 करोर लोग हैं, जो एक food delivery platform use करते हैं या किसी OTT platform के subscribe बने, अब अगर आप 100 रुपे हर महीने किसी OTT platform को दे सकते हैं, तो आप जरूर 100 रुपे की SIP शुरू कर सकते हैं, I think क्या हुआ, दो बाते हैं, एक तो awareness होती है, और उस awareness को निवेश में translate करने का decision होता है, मेरे हिसाब से अब awareness बढ़ी है, इसका है, mutual fund सही है को भी जाता है, growing financialization, digitization, बहुत सारी चीज़े हैं, लेकिन अगर आप लोगों से पूछे हैं, मैं तो ये पोल जाके करती हूँ, शाक टैंक के सेट पर भी जाके किया है, कि आप में से कितने लोग mutual fund शबत को सुना है, काफी लोग हाथ खड़ा करते है, SIP सुना हो चाहे mutual fund, under penetrated तो है, compared to west, क्योंकि हम एक background से आते हैं, जहां scarcity थी, जहां FD में हम पैसा डालते थे, I think UBA PD के साथ ये बदल रही है, एक चीज़ जो मुझे लगता है, शाहिद मेरी सीख है, जो हमारी industry को भी जादा करनी चाहिए, हम बहुत complexity में भाशा की बात करते हैं, even in media, active versus passive, large cap versus mid cap, mutual fund को एक goal और एक purpose solve करने का एक instrument बनाना चाहिए, कोई इनसान ऐसे उठके नहीं कहता, आज मुझे flexi cap fund खरीदना है, आज मुझे passive fund खरीदना है, वो उठके ये सोचता है, मुझे बच्चे को बाहर पढ़ने भीजना है 10 साल में, पैसे कैसे जुटाऊं, उसक हमें जवाब देना चाहिए, तो increasingly मेरी language goals की तरफ focused है, और simple होती जाली है, राधिका ने दोनों बाते बताई हैं आपको, वो कैसे shark tank में company चुनेंगी, और यदि आप shark tank में जा रहे हैं, भविश्य में कहीं भी कोई company मराना चाह रहे हैं, तो राधिका के shark tank के episode ध्यान से दे गोल-based investing कैसे होती है, इस परम राधिका से, फिर विस्तार से कभी बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर जो छोटे निवेशक, आम निवेशक है, उन्हें mutual fund के चुनाव करते समय क्या देखना चाहिए, एने भी देखना चाहिए, गोल देखना चाहिए, fund का सोहाओ देखना चाहिए, fund manager देखना चाहिए, इस पर हम किसी समय विस्तार से बात करेंगे, इस खास मनिमांग के इस खास शो में, राधिका का बहुत बहुत धन्यवाद, राधिका Bombay से यहाँ इस पर बात करने के लिए हमारे साथ, और हम अगले किसी कारेकर में फिर विस् सबस्तार से बात करेंगे, बोट बोटाला